गणेश चतुर्थी से पहले Jaipur में पर्यावरण अनुकूल मूर्तियों का बनाने का काम जोरों शोरों पर किया जा रहा है। मोती डूंगरी के करीब सड़क मार्गों के दोनों ओर गणेश जी की मूर्तियां देखने को मिल जाएंगी। इन मूर्तियों में जान देने की कोशिश करने वाले कारीगरों में गणेश चतुर्थी को लेकर उत्साह बेहद ही नजर आ रहा है, लेकिन इनकी आर्थिक स्थिति खस्ता बनी हुई है। हमारे संवाददाता प्रमोद कुमार की रिपोर्ट देखिए।
गणेश चतुर्थी पर्व 7 सितंबर को आयोजित होगा। इसको लेकर Jaipur शहर के जो बाजार है वो अब सजने लगे हैं। आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये जो मूर्तियां बन रही है गणेश जी की, काफ़ी गजब बन रही है। आप देख सकते हैं मिट्टी से बनाई जा रही इन मूर्तियों से पर्यावरण को किसी तरह का कोई खतरा नहीं है। इको फ्रेंडली ये मूर्तियां बनाई जा रही है। और अब गणेश चतुर्थी का जो बाजार है वो अपने चरम पर है। लगातार जो श्रद्धालु है वो यहाँ से मूर्तियाँ ले रहे हैं। यहाँ पर कई तरह की मूर्तियाँ हैं, बड़ी भी है, छोटी भी है, सस्ती भी है और महंगी भी मूर्तियाँ हैं। और इन मूर्तियों को बनाने के लिए छोटे बच्चों से लेकर बड़े बुजुर्ग लोग मूर्तियाँ बना रहे हैं। ये मूर्तियाँ कलाकृति अपने आप में एक अनूठी संस्कृति पेश कर रही है। आप देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से ये जो मूर्तियां हैं अपने आप में ऐसे लगती है जैसे अभी साक्षात भगवान गणेश जी प्रकट हो रहे हैं। हमारे साथ यहाँ कुछ कारीगर, इनसे हम बात करते हैं कि कितने सालों से ये काम कर रहे हैं और किस मिट्टी से ये बनी हुई है। हाँ भैया, क्या नाम है आपका?
विनोद विनोद नाम है सर।
कितने साल से ये काम कर रहे हो और किस चीज़ से बनी हुई है?
ये खड़िया मिट्टी से बनी हुई है। पहले P I P P I P बंद हो गई सर, सरकार ने बंद करा, दस साल हो गए सर इसकी। ये क्या कलकत्ता से मिट्टी आती है हमारी, वहाँ से बनती सर, वहाँ से लेके आते सर।
अच्छा, तो कितने सालों से ये काम कर रहे
ऐसे तो परदादा करता रहे, वो ख़त्म हो गए। अब मुझे हो गए पैंतीस साल हो गए सर काम करते करते सर इसकी।
हो? अच्छा, मूर्तियों के साइज की बात करें तो क्या साइज और क्या रेट है इनके?
सर रेट तो ऐसे है सर, अलग अलग रेट है सर, ऐसी बात है, छोटे से बड़े से इसमें सर। इसमें इसमें पच्चीस पच्चीस सौ वाले से स्टार्ट है, पच्चीस सौ से से स्टार्ट है, मान लो पैंतीस सौ के लगभग है, पैंतीस सौ के लगभग चार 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 हज़ार से लगभग है बस।
हम्म हम्म कहाँ से आप लोग?
जी हम अहमदाबाद गुजरात से हैं
अच्छा, कितने दल आए हुए हैं आपके यहाँ पर?
सर। आए हुए हमारे पास है सौ लन लाए हुए, सौ दो सौ ढाई सौ, मान लो हज़ार पीस लाए हुए सर हमने सर।
हजार पीस हैं। अच्छा, आप और कितने ग्रुपों में हो यहाँ पर?
सर ग्रुप तो हमारा है अस्सी नब्बे ग्रुप है सर हमारा तो सर, सही गुजरात से सब।
सारे गुजरात से हो? तो आपने सुना, गुजरात से आए हुए हैं ये कारीगर हैं। Jaipur नगरी के अंदर मूर्तियों का यहाँ पर निर्माण कर रहे हैं और ज़्यादा तादाद में लोग श्रद्धालु यहाँ पर आए, इनसे ये खरीदे, इस तरह की ये कामना कर रहे हैं। इस मूर्तियों को बनाने में छोटे बच्चे से लेकर बड़े बुजुर्ग लोग शामिल हैं। कैमरा पर्सन जमाल खान के साथ मैं प्रमोद कुमार, सच बेधड़क, Jaipur. गणेश चतुर्थी के पर्व पर बाजार सजने लगे हैं।
सर्किल चौराहे सड़कों पर ये मूर्तियां गणेश जी की आप देख सकते हैं, काफ़ी सौंदर्य में लग रही हैं सारी मूर्तियां। एक विशेष मिट्टी से निर्मित की जा रही हैं मूर्तियां। पहले पीओपी से बनती थी, लेकिन प्रदूषण ना हो इसको लेकर ये मूर्तियां अब विशेष मिट्टी से बनाई जाती हैं। इनकी जो कीमत की बात करें तो पचास रुपये से लेकर पाँच हज़ार तक की ये मूर्तियां हैं। इनकी अगर साइज की बात करें तो आधा फीट से लेकर करीब दो दो तीन तीन फीट तक की ये मूर्तियां यहाँ पर हैं। फिलहाल हम लोग यहाँ पर बिरला मंदिर के पास सड़क मार्ग पर है। हमारे साथ यहाँ पर कुछ श्रद्धालु, इनसे भी हम बात करते हैं जो मूर्तियां लेने के लिए आए हुए हैं। जी, कहाँ से आए हैं आप?
हम सांगानेर से।
अच्छा, क्या लेना है और क्या विशेष?
हम मूर्तियाँ खरीदने आए थे। मूर्तियाँ बहुत महंगी है, तीन तीन हजार की है, तो इस महंगाई के इस ज़माने में कैसे खरीद सकते हैं भगवान को।
हम्म, कम नहीं कर रहे?
कम तो है ही नहीं। यूँ बोलते हैं क्या है, प्योर मिट्टी है और इसकी है ना सजावट है, तो क्या कम कर सकते हैं हम।
बिल्कुल।
इस।
हाँ सर, क्या लेना है?
विनायक जी लेना है सर, लेकिन कॉस्टली बहुत है।
हाँ, अच्छा,
पिछले साल में अब के साल में रात दिन का अंतर है। मतलब एक आम आदमी शायद ही अपने घर पे गणपति विराजमान कर पाए, अगर फैशन के दौर में देखें तो।
अच्छा।
बाकी एक छोटे से पत्थर को आप भगवान मान के पूज सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है।
तो इन श्रद्धालुओं का साफ तौर पर कहना है कि महंगाई के दौर के अंदर इन मूर्तियों की जो कीमत है वो भी बढ़ने लगी है। ऐसे में श्रद्धालु अपने घरों के अंदर विराजमान विनायक को कैसे करें, ये सबसे बड़ा सवाल फिलहाल महंगाई के दौर के अंदर श्रद्धालुओं के मन के अंदर है। कैमरा पर्सन जमाल खान के साथ मैं प्रमोद कुमार, सच बेधड़क, Jaipur.